नमस्कार SDF Liveindiabihar में आपका स्वागत है और आपके साथ मैं हूं गौरव सिन्हा। लगभग 18 वर्षों से बिहार की सीएम की कुर्सी को सुशोभित करते आ रहे नीतीश कुमार के लिए इस बार मुख्यमंत्री की कुर्सी बचाए रखना बहुत बड़ी चुनौती बन गई है। फ्लोर टेस्ट से पहले लगभग सभी पार्टियां जोड़ तोड़ की राजनीति में लगी है। ऑपरेशन लोटस पर ऑपरेशन लालटेन के भारी पड़ने की बात सियासी गलियारे में तैर रही है। क्रॉस वोटिंग होने की संभावना नजर आ रही है। 12 फरवरी को फ्लोर टेस्ट में सीएम नीतीश पास होंगे या नहीं, यह कहना तो फिल वक्त मुश्किल है, लेकिन जिस तरह की राजनीतिक अस्थिरता बिहार में दिख रही है उससे यही कहा जा सकता है कि नीतीश कुमार अगर विधानसभा को भंग कर दें और बिहार में राष्ट्रपति शासन लग जाए तो शायद आश्चर्य का विषय नहीं होना चाहिए। जदयू में बड़ी टूट की बातों को मंत्री श्रवण कुमार भले ही बकवास बताते हुए मीडिया के एक वर्ग द्वारा सुनियोजित योजना के तहत खबर चलाने का आरोप लगा रहे हों, लेकिन जदयू विधायकों के लिए उनके आवास के बाद मंत्री विजय चौधरी के यहां भोज का आयोजन होना इस बात को प्रमाणित तो जरूर कर रहा है कि जदयू को अपने विधायकों पर भरोसा नहीं रह गया है और भोज के बहाने विधायकों का नब्ज टटोलने की कोशिश हो रही है। सभी विधायकों को शनिवार से ही पटना में रहने को कहा गया है। अगर सभी विधायक पटना नहीं पहुंचते हैं तो यह स्पष्ट हो जाएगा कि अंदर ही अंदर कोई बड़ा खेला हो गया है। ऐसी स्थिति में फ्लोर टेस्ट से पहले सीएम नीतीश श्योर होना चाहते हैं कि कहीं गच्चा तो नहीं देंगे उनके विधायक। अपने विधायकों की स्थिति स्पष्ट होने के बाद ही नीतीश कुमार कोई बड़ा फैसला ले सकते हैं। राजनीति के चाणक्य कहे जाने वाले नीतीश कुमार सह और मात की लड़ाई में विवश हो जाएंगे, ऐसा बड़े बड़े राजनीतिक पंडितों को पच नहीं रहा है। लेकिन राजनीति में कब क्या हो जाए यह कहना मुश्किल है। वैसे भी सगा बनकर दगा देना तो बिहार के नेताओं ने शायद उनसे ही सीखा है। हालांकि श्रवण कुमार ने यह स्वीकारा कि उनके विधायकों के यहाँ ठेकेदार को भेजकर प्रलोभन दिया जा रहा है, विधायकों के खरीद फरोख्त की कोशिश हो रही है, लेकिन उनके सभी विधायक सभी मामले की जानकारी हम लोगों को देते हुए एकजुट हैं और सीएम नीतीश कुमार के साथ चट्टान जैसी मजबूती के साथ खड़े हैं। लेकिन तेजस्वी यादव की पत्नी राजश्री यादव और उनकी बहन रोहिणी आचार्य ने ट्वीट कर कहा है कि जदयू के सत्रह विधायक भूमिगत है और उनका मोबाइल बंद आ रहा है। मतलब यह है कि जदयू के सत्रह विधायक राजद और कांग्रेस के संपर्क में है। माना कि राजश्री यादव और रोहिणी आचार्य ने सियासी गलियारे में भ्रम पैदा करने के लिए इस तरह का ट्वीट किया हो, लेकिन सवाल यह उठ रहा है कि जदयू और भाजपा में अगर सब कुछ ठीक ठाक है तो फ्लोर टेस्ट से महज दो दिन पहले आखिर ऐसी कौन सी मजबूरी आ गई कि जदयू कोटे के मंत्री श्रवण कुमार और विजय चौधरी के आवास पर विधायकों के लिए भोज का आयोजन करना पड़ रहा है। इतना ही नहीं, बीजेपी ने भी बोधगया में सभी विधायकों को इकट्ठा किया है। कहा जा रहा है कि ट्रेनिंग को लेकर बीजेपी विधायकों को बोधगया आमंत्रित किया गया है। लेकिन यह सवाल मुंह बाए खड़ा है कि बीजेपी के बिहार प्रभारी विनोद तावड़े बिहार में ही खूंटा गाड़कर अपने एमएलए से वन टू वन क्या बात कर रहे हैं। जाहिर तौर पर नीतीश के पलटी मारने की आदत से जहां जदयू विधायकों में नाराजगी है, वहीं बीजेपी के भी कई विधायक बीजेपी के शीर्ष नेतृत्व से खफा है।
कहा जा रहा है कि केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह सहित प्रदेश स्तरीय नेता नहीं चाहते थे कि बीजेपी से नीतीश कुमार की पार्टी का गठबंधन हो। बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी सीएम नीतीश पर लगातार हमलावर थे। उन्होंने तो यहाँ तक कह दिया था कि नीतीश कुमार को सत्ता से बेदखल कर ही वह अपनी पगड़ी उतारेंगे। डिप्टी सीएम बनने के बाद उनके तेवर में नरमी तो आई है, परंतु पगड़ी अब तक उनके सिर पर है। न चाहते हुए भी पीएम नरेंद्र मोदी की चाहत का ख्याल रखते हुए नीतीश से एक बार फिर बीजेपी को तालमेल करना पड़ा। नरेंद्र मोदी नहीं चाहते थे कि नीतीश के बिना बिहार में एनडीए को नुकसान उठाना पड़े। बार बार पलटने की अदा के कारण नीतीश के साथ साथ बीजेपी के प्रति भी आम जनमानस में नाराजगी तो है, लेकिन अति पिछड़ा वोट पर अब भी नीतीश की पकड़ मजबूत है। बात अलग है कि आम लोगों का कहना है कि बार बार पलटने के कारण उन्होंने अपनी राजनीतिक पूंजी शायद गंवा दी है। सियासी जानकारों का कहना है कि बीजेपी और जदयू के कुछ विधायक इस बार नीतीश के पलटने से नाराज हैं। ऐसे विधायकों को नीतीश में अब उस तरह की दिलचस्पी नहीं रह गई है जैसे पहले हुआ करती थी। इस तरह की स्थिति को भांप कर ही कांग्रेस विधायकों में टूट की कोशिश की गई थी। इसके लिए कांग्रेस के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष रहे नीतीश के खासम खास कहे जाने वाले अशोक चौधरी को लगाया गया था। लेकिन इस बात की भनक जैसे ही कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को लगी कि उन्होंने सभी विधायकों को दिल्ली तलब कर लिया और फिर वहाँ से सभी विधायकों को हैदराबाद शिफ्ट कर दिया गया है। वैसे जानकारों का कहना है कि 19 विधायकों में से 16 कांग्रेस विधायक ही हैदराबाद में हैं, तीन विधायक बिहार में ही हैं। मतलब यह है कि ऐसे विधायक कांग्रेस आलाकमान से दूर हैं। ऐसी स्थिति में कांग्रेस के सभी विधायक एकजुट हैं, ऐसा कहा नहीं जा सकता है। अब देखना यह होगा कि कांग्रेस के कौन-कौन विधायक नीतीश के पक्षधर हैं और उनके साथ किस तरह की सौदेबाजी हुई या हो रही है। कांग्रेस में टूट पैदा करने में नीतीश के हनुमान कितने सफल हुए। सियासी गलियारे में हो रही चर्चाओं पर अगर गौर करें तो राजद के कुछ विधायकों से भी बीजेपी के तीन बड़े नेताओं ने संपर्क साधा है। ऐसे विधायकों से लोकसभा का टिकट देने पर सहमति बनी है। यह सभी विधायक लोकसभा चुनाव लड़ने के आकांक्षी हैं। छह छह की संख्या में राजद के विधायक पहले वाराणसी, उसके बाद मुंबई गए हैं। हालाँकि राजनीति के माहिर खिलाड़ी कहे जाने वाले राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ऐसा होने देंगे, ऐसा इसीलिए नहीं लगता है क्योंकि वह अपने पुत्र तेजस्वी प्रसाद यादव के साथ खामोशी से अपनी योजना को अमलीजामा पहनाने में लगे हुए हैं। जोड़ तोड़ में उन्हें महारत भी हासिल है। लालू प्रसाद यादव राजनीति और कानून के जानकारों से राय लेते हुए विधानसभा स्पीकर अवध बिहारी चौधरी को खूंटा गाड़े रहने को कह चुके हैं। विधानसभा अध्यक्ष श्री चौधरी ने 7 फरवरी को मीडिया के सामने आकर कह भी दिया है कि वह इस्तीफा नहीं देंगे और नियमावली के अनुसार सदन की कार्यवाही संचालित करेंगे। लेकिन बिहार विधानसभा के सचिव राजीव कुमार द्वारा 12 फरवरी को विधानसभा की कार्यसूची 9 फरवरी को जारी कर दी गई है।
12 फरवरी को 11 बजे राज्यपाल के अभिभाषण के बाद विधानसभा अध्यक्ष को हटाने की कार्रवाई शुरू हो जाएगी। ऐसी परिस्थिति में पहले विधानसभा अध्यक्ष को हटाने के लिए अविश्वास प्रस्ताव पर वोटिंग होगी, उसके बाद नीतीश कुमार को बहुमत साबित करना है। कहा जा सकता है कि स्पीकर को आगे कर जिस तरह का खेल लालू तेजस्वी खेल रहे थे, वह पैंतरा अब इसीलिए नहीं चल सकेगा क्योंकि न्यायिक सेवा के अधिकारी द्वारा विधानसभा की कार्यसूची जारी की गई है। ऐसी स्थिति में अवध बिहारी चौधरी जदयू या भाजपा के कुछ विधायकों को सदन में अलग गुट की मान्यता दे दें तो नीतीश के लिए बहुमत साबित करना मुश्किल हो जाए, ऐसा संभव नहीं दिख रहा है। इससे पहले संभव था कि जदयू के कुछ विधायकों को वह निष्कासित कर दें। इस तरह का खेल विधानसभा अध्यक्ष नहीं कर पाएंगे तो यह संभव है कि जदयू या भाजपा के कुछ विधायक पार्टी के द्वारा जारी व्हिप के बाद भी अलग अलग कारणों से सदन में अनुपस्थित रहते हैं तो तेजस्वी की गोटी लाल हो सकती है। बात अलग है कि व्हिप का उल्लंघन करने के एवज में उनकी विधायकी पर भी खतरा उत्पन्न हो सकता है। सियासी जानकारों का कहना है कि मंत्रिमंडल का विस्तार इसीलिए नहीं किया गया है क्योंकि रूठे हुए जदयू और बीजेपी विधायकों को मंत्री पद ऑफर किया गया है। लगातार विधायक बनने के बाद भी मंत्री पद नहीं मिलने का मलाल पाल रखे ऐसे विधायकों को यह भरोसा दिलाया गया है कि बहुमत साबित करने के बाद मंत्रिमंडल विस्तार किया जाएगा और उन्हें मंत्री पद दिया जाएगा। हम के संरक्षक जीतन राम मांझी अपने पुत्र संतोष कुमार सुमन को कोई बड़ा मंत्रालय देने और अनिल कुमार सिंह को मंत्री बनाने का डिमांड रख चुके हैं। उन्होंने महागठबंधन से मिले सीएम पद के ऑफर को सार्वजनिक भी किया था। वैसे 9 फरवरी को एक्स पर उन्होंने लिखा है कि वह पीएम नरेंद्र मोदी के साथ मजबूती से हैं। नीतीश कुमार पीएम नरेंद्र मोदी के साथ साथ केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा से मंत्रणा कर वापस बिहार लौट आए हैं। लेकिन डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी ने यह कहकर राजनीति के बाजार में एक तरह से भूकंप ला दिया है कि आज जदयू की सरकार है, बिहार में बीजेपी अपनी सरकार बनाएगी। सम्राट के इस बयान पर तरह तरह के कयास लगाए जा रहे हैं। कहा तो यह भी जा रहा है कि अयोध्या में जाकर अपनी पगड़ी उतारने की बात करने वाले सम्राट चौधरी कहीं पूर्व में किए गए अपने वादे को पूरा करने की कोशिश तो नहीं कर रहे हैं। ऐसा भी हो सकता है कि नीतीश के बार बार पलटने से नाराज बीजेपी की आंतरिक इच्छा हो कि बिहार में राष्ट्रपति शासन लग जाए और अघोषित तौर पर केंद्र ही बिहार की सत्ता चलाए। हालांकि नीतीश के चेहरे का सुकून यह भी कह रहा है कि वह विश्वास मत हासिल करने को लेकर निश्चित है। वैसे पूर्व डिप्टी सीएम तेजस्वी प्रसाद यादव पहले ही कह चुके हैं कि खेल हुआ है, लेकिन बड़ा खेला होना बाकी है। राजनीति पर पैनी निगाह रखते आ रहे पूर्व आईएएस अफसर अमिताभ कुमार दास का कहना है कि वर्तमान राजनीतिक हालात को देखकर यह स्पष्ट तौर पर कहा नहीं जा सकता है कि नीतीश कुमार फ्लोर टेस्ट में बहुमत साबित कर लेंगे। यह भी नहीं कहा जा सकता है कि बहुमत साबित नहीं कर पाएंगे, लेकिन यह जरूर कहा जा सकता है कि बिहार में कोई ना कोई बड़ा खेला जरूर होगा। जीतन राम मांझी लालू तेजस्वी के लिए बड़ा हथियार साबित हो सकते हैं।
राजनीतिक अस्थिरता की स्थिति में राज्यपाल की बड़ी भूमिका होगी। बहुमत साबित नहीं कर पाने की स्थिति में नीतीश विधानसभा भंग कर सकते हैं और राज्यपाल राष्ट्रपति शासन लगाने की सिफारिश भी कर सकते हैं। ऐसी स्थिति में तेजस्वी यादव को कोर्ट का सहारा लेना पड़ सकता है। बहरहाल आगामी 12 फरवरी बिहार की सियासत के लिए महत्वपूर्ण हो गया है। जदयू, राजद और कांग्रेस तो क्या बीजेपी भी अपने विधायकों पर अविश्वास कर रही है। ऐसी स्थिति में देखना दिलचस्प होगा कि सीएम नीतीश फ्लोर टेस्ट में पास होते हैं या फेल, और अगर बहुमत साबित कर देते हैं तो किस किस जुगाड़ टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर पाते हैं। धन्यवाद।